हेलो फूडीज, तो आज मैं लेके आई हूँ ये बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर का केक आप लोगों के लिए। तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि हम अपने केक को इतना प्यारा सा गोल्डन कैसे करें। तो आज जो मैं करने वाली हूँ उसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सबसे पहले मैं क्या कर रही हूँ, whipped cream में वनीला क्रीमी फैब का एसेंस मिक्स कर रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा अरोमा देगा हमारे केक के लिए। एंड क्योंकि मैं जो बना रही हूँ chocolate cake बना रही हूँ, तो साथ में मैं यहाँ पे गनाश यूज कर रही हूँ और गनाश और whipped cream को अच्छे से मिक्स करूँगी और ये बहुत ही टेस्टी सी हमारी चॉकलेट क्रीम बन के रेडी हो जाएगी। और ऑलरेडी मेरा क्रम कोट किया हुआ केक रखा हुआ है, तो अब मैं कर रही हूँ Icing. फ्रेंड्स, आप सबको पता है कि golden cake की बहुत डिमांड आती है। कोई भी स्पेशल फंक्शन हो तो लोग golden cake चाहते हैं और हमारे सामने जो प्रॉब्लम आती है कि नॉर्मल स्प्रे वगैरह से गोल्डन इवनली और बहुत अच्छा होता नहीं है और हर टाइम हमारे पास एयर ब्रश हो या आ, ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। तो आज मैं बिना एयर ब्रश के आपको golden cake बता रही हूँ। बहुत ही अच्छे से, बहुत ही ईजी मेथड से आप इसको कर सकते हो। तो सब, सबसे पहले मैं बहुत ही अच्छे से अपने केक की Icing करने वाली हूँ। एक सुंदर सा केक रेडी कर रही हूँ। अगर आपको हमारा जो ये tutorial पसंद आए तो चैनल को Subscribe करना ना भूलें। लोगों के साथ इसे Share ज़रूर करें एंड Like एंड कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि इसी तरह की videos आपको आगे भी मिलते रहेंगी। तो ये देखिए मेरी जो केक की Icing है ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। और यहाँ मैं कर रही हूँ कॉम्बिंग। आप चाहें तो कॉम्बिंग कर सकते हैं, आप चाहें तो कॉम्बिंग मत करिए। मुझे कॉम्बिंग बहुत पसंद है इस तरह के केक में, इसलिए मैं कर रही हूँ कॉम्बिंग। और देखिए मेरा केक जो है रेडी हो गया है गोल्डन करने के लिए। इससे पहले मैं क्या करूँगी, इसे आधा घंटे के लिए रखूँगी फ्रीजर में। केक को पूरी तरह से चिल्ड करना है। तो देखिए केक मेरा चिल्ड हो गया है और मैं यहाँ पे ले रही हूँ मेटा ग्लो का पर्ल गोल्ड गोल्डन स्प्रे। ये बेकर ब्लेक का प्रोडक्ट है Meta glow pearl golden spray और इसको चिल्ड केक पे ही स्प्रे करते हैं और ये बहुत ही इवनली स्प्रे होता है। ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। फर्स्ट टाइम मैंने यूज़ किया है। इससे पहले मैंने कई बार अपने केक को गोल्डन किया बट वो बहुत मुश्किल था एंड टफ प्रोसेस था। इसके साथ मुझे सिंगल एक बार स्प्रे करना है। इवनली स्प्रे होता है ये, इवनली गोल्डन कलर देगा आपको। तो ये देखिए कितने इजी वे में विद इन अ थर्टी सेकेंड मेरा केक जो है गोल्डन हो गया और बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो अब क्या करना है मुझे, अब मुझे साइड में करनी है chocolate dripping. Chocolate dripping golden cake पे बहुत ही सुंदर लगने वाली है।
चॉकलेट ड्रिपिंग के लिए भी मैंने चॉकलेट एंड क्रीम को यूज़ किया है मिक्स करके और घर पे ही मैंने ये ड्रिपिंग बनाई है। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, रोजेट्स बना रही हूँ एम टू नोजल साइज़ जो मार्केट में बड़े इजीली मिल जाता है, उससे रोजेट्स बहुत अच्छे बनते हैं एम टू आपको याद रखना है, ठीक है? तो इस तरह से मैं रोजेट्स बना रही हूँ और आप देख रहे हैं कि रोजेट्स भी मैं चॉकलेट कलर की whipped cream से बना रही हूँ। इनको भी मैं मेटाग्लो पर्ल गोल्डन स्प्रे से गोल्डन कलर का इम्पैक्ट दूँगी और बहुत ही ईजी है इसको करना। तो ये प्रोडक्ट बहुत ही अमेजिंग है और आपकी जो प्रॉब्लम होती थी golden cake कैसे करें, वो इसके बाद बिल्कुल अच्छे से सॉल्व हो जाएगी। तो ये देखिए मेरा केक रेडी है, इसको अगेन मैं गोल्ड कर रही हूँ और आप देख सकते हो एक ही बार में कितना अच्छा गोल्ड दे रहा है, क्योंकि ये फ्लावर्स हैं तो कहीं कहीं पे रह जाएंगे तो दोबारा से ही मुझे स्प्रे करना पड़ेगा। तो ये देखिए मेरा केक जो है गोल्डन बन के रेडी है और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। और मैं यहाँ लगा रही हूँ बटरफ्लाई। That's it, मेरा जो केक है रेडी है। एंड गाइज ये डे लाइट में और भी ज़्यादा गोल्डन एंड सुंदर लगेगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को Subscribe करें, फॉलो करें, Like एंड कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि मैं आपको इसी तरह की यूज़फुल वीडियो और भी लाती रहूँगी और आपसे मिस ना हो। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। एंड अगर आपको ये पसंद आया हो तो मैं इस तरह के और भी videos आप लोगों के लिए लेके आऊँगी। तो ये देखिए कितना प्यारा मेरा जो है golden cake, chocolate golden cake बनके रेडी है। और डे लाइट में ये और भी ज़्यादा गोल्डन दिखेगा, ब्राइट दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे उतना नहीं दिख रहा है। तो ये देखिए डे लाइट में कितना प्यारा लग रहा है, इतना एकदम लाइक गोल्ड फील हो रहा है। एंड टेक्सचर देखिए कि कितना अच्छा दिख रहा है। तो मेरा केक रेडी है। Thank you so much for watching. Thank you.